शीतल की शादी एक हफ़्ते पहले हुई है। वो बहुत सारे सपने लेकर ससुराल आई है। उसे एक अच्छा पति भी मिला है, जो हर एक कदम पर उसका साथ देता है। मुझे तो लगता था कि हर एक पति एक तरह का होता है, सिर्फ़ अपनी मनमानी करता है और अपनी पत्नी को सपोर्ट नहीं करता है।
<laughs> मैं तो तुमसे प्यार करता हूँ ना, तुम्हारा साथ तो दूँगा ही।
शीतल और मनोज एक दूसरे के साथ बहुत खुश थे। शीतल को लग रहा था कि उसकी ज़िंदगी ससुराल में खुशी खुशी कटेगी, लेकिन उसके साथ तो कुछ और ही होने वाला था। शीतल की सास अनीता बड़ी खुदगर्ज किस्म की औरत थी। घर में सिर्फ़ उसी का चलता था। एक दिन सुबह मनोज काम पर चला गया और शीतल को उसकी सहेली ने मिलने के लिए बुलाया। शीतल घर से बाहर निकल ही रही थी कि तभी उसकी सास ने उसे रोक लिया। रुक जाओ, कहाँ जा रही हो बहू? वो माँ जी मेरी सहेली पूर्णिमा ने मिलने के लिए बुलाया है, इसीलिए जा रही हूँ। अभी अभी शादी हुई है तुम्हारी, अभी तुमको ये सब शोभा नहीं देता। लेकिन माँ जी, सहेली से ही तो मिलने जा रही हूँ, इसमें गलत क्या है? पता है, मैं जब इस घर में ब्याह होकर आई थी, तब अपने कमरे से भी नहीं निकलती थी। लेकिन मेरा जाना ज़रूरी है माँ। ठीक है तो फिर मेरे साथ चलो, मेरे घर की बहू को मैं अकेले नहीं छोड़ सकती बाहर। शीतल कोई चारा न देखकर अपनी सास को साथ ले गई। एक रेस्टोरेंट में पूर्णिमा बैठकर इंतज़ार कर रही थी। शीतल अनीता के साथ वहाँ गई। अरे पूर्णिमा, कैसी है? अच्छी हूँ शीतल, मुझे नहीं पता था कि तू अपनी सास को भी साथ लाने वाली है। हाँ वो मैं तो आना ही नहीं चाहती थी। बहू ने कहा कि अकेले आने में वो डर रही है, इसीलिए चली आई। खैर, तुम लोगों को मिलने के लिए इससे अच्छी जगह नहीं मिली। क्यों माँ जी, यहाँ क्या प्रॉब्लम है? यहाँ कितने सारे लड़के हैं, सभी देख रहे इधर। पूर्णिमा, अब से शीतल से मिलना हो तो घर चले आना। इसी तरह अनीता हर एक बात पर टांग अड़ाने लगी। अनीता के कारण पूर्णिमा और शीतल ठीक से खुलकर बात भी नहीं कर पा रही थी। कुछ देर बाद अनीता बाथरूम गई तो पूर्णिमा ने शीतल से कहा, तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या शीतल? सोचा था कि तेरी सुहागरात के एक्सपीरियंस को लेकर गप्पे लड़ाऊँगी, लेकिन तू तो अपनी सास को ही लेकर चली आई। मैं थोड़ी लाई हूँ, वो खुद से ही जिद पकड़ कर आई है, मुझे अकेली नहीं छोड़ना चाहती है वो। लेकिन वो तो कह रही थी, झूठ बोल रही थी वो। अरे यार, तेरा पति इतना कूल है, लेकिन तेरी सास तो बकडेटेड निकली। अब क्या होगा? तू तेरे हिसाब से ज़िंदगी जी थोड़ी पाएगी। देखती हूँ यार, पता नहीं क्या होगा। उस रात शीतल ने मनोज से सब कुछ कहा। मनोज ने कहा,
माँ थोड़ी है ही ऐसी, तुम बुरा मत मानो धीरे धीरे सब कुछ ठीक हो जाएगा।
शीतल उसी उम्मीद में बैठी रही, लेकिन जितना दिन बीतता गया, उतना ही अनीता अपनी मनमर्जी चलाती रही। माँ जी, मुझे बाज़ार जाना है, मैं एक घंटे में वापस आ जाऊँगी। बाज़ार जाना है? ठीक है, मैं भी साथ चलती हूँ। नहीं माँ जी, मैं अकेली जा सकती हूँ, मैं पढ़ी लिखी लड़की हूँ।
पढ़ी लिखी हो तो क्या हुआ? इस घर में सिर्फ़ मेरा हुक्म चलता है। तुम्हें मेरा हुक्म मानना होगा। मैं जाऊँगी तुम्हारे साथ। अनीता फिर से शीतल के साथ बाहर गई। बाज़ार में शीतल को कुछ खरीदना था। शीतल ने वो खरीद लिया। अब उसे दवाइयों की दुकान पर जाना था। माँ जी, मुझे कुछ पर्सनल दवाई खरीदनी है। आप दुकान के बाहर रुकिए, मैं खरीद लाती हूँ। शीतल के ये कहने पर अनीता गुस्सा ही हो गई। क्यों? मैं बाहर क्यों रुकूं? मैं भी दुकान के अंदर जाऊँगी तुम्हारे साथ। लेकिन माँ जी, वो मेरी पर्सनल दवाई है। इसमें पर्सनल का क्या है? मैं तुम्हारी सास हूँ, माँ जैसी हूँ, मुझसे क्या छुपाना? चलो दुकान पर। अनीता शीतल के साथ दुकान के अंदर चली गई। शीतल को जो खरीदना था वो खरीद ही नहीं पाई। अनीता हर एक सेकंड शीतल के साथ ही चिपकी रही। दुकान से निकलकर वो दोनों घर की तरफ़ आ ही रही थी कि तभी शीतल की मुलाकात एक पुराने दोस्त के साथ हुई। अरे राहुल, तुम यहाँ?
अरे शीतल, तुम यहाँ क्या कर रही हो? ये तो मेरा इलाका है।
यहाँ शादी हुई है मेरी।
अच्छा कॉलेज के बाद तो तुम गायब ही हो गई थी।
दोनों बात करते हुए हंसने मुस्कुराने लगे और यही चीज़ अनीता को हजम नहीं हुई। अरे रुक जाओ बेटा, इतना क्यों पास आ रहे हो?
एक्सक्यूज मी, कौन है आप?
माफ़ करना राहुल, ये मेरी सास है। हाँ सास हूँ। सुनो बेटा, तुम मेरी बहू से इतना हंस खेल कर बात क्यों कर रहे हो?
क्योंकि दोस्त है वो मेरी, कॉलेज में हम एक साथ पढ़ते थे।
एक लड़का और एक लड़की कभी दोस्त नहीं बन सकते। घर में बीवी नहीं है क्या तुम्हारी?
नहीं, मैंने अभी तक शादी नहीं की है।
फिर तो दूर ही रहो मेरी बहू से। ये बोलकर अनीता शीतल को खींचते हुए वहाँ से लेकर चली गई।
अजीब पागल औरत है, क्या नसीब है शीतल की, ऐसी टॉक्सिक सास मिली है उसको।
घर लौटकर शीतल बहुत गुस्सा हो गई। माँ जी, आपने ऐसा क्यों किया? वो मेरा दोस्त था। बहू मुझे मत सिखाओ, तुम आज से किसी भी गैर मर्द से बात नहीं करोगी, समझ गई? अनीता शीतल पर जुल्म चलाने लगी। शाम को मनोज घर लौटा और अनीता अपने बेटे के पास जाकर शीतल के बारे में चुगली करने लगी। पता है बेटा, बहू एक लड़के से बात कर रही थी आज बाज़ार में।
हाँ तो उसमें क्या हो गया?
क्या हो गया मतलब? गैर मर्दों से बात करना अच्छी बात है क्या?
अरे माँ, ये जमाना आपका नहीं है, ये मॉडर्न जमाना है, यहाँ आपके ख्यालात नहीं चलते। और आप उसके साथ बाज़ार में क्या कर रही थी?
मैं भी गई थी ना उसके साथ। मैं पागल हूँ जो उसे अकेली छोड़ दूँ बाहर। पता नहीं क्या गुल खिलाएगी।
ये सब क्या बोल रही हो माँ, आप भी ना।
मनोज कमरे में चला गया। वहाँ शीतल गुस्से से लाल होकर बैठी हुई थी। वो मनोज से शिकायत करने लगी, लेकिन उस दिन भी मनोज ने किसी भी तरह शीतल को संभाल लिया। शीतल का पति अच्छा था, लेकिन उसकी सास अकेली सास और पति दोनों के बराबर बन गई थी। हर रोज घर पर कलेश होने लगा। शीतल का सरदर्द करने लगा और हर रोज अनीता अपने बेटे के पास जाकर बहू की चुगली करने लगी। मनोज भी परेशान हो गया और एक दिन तो कुछ ज़्यादा ही हो गया। शीतल के जन्मदिन पर वो पूरा दिन अपनों के इंतज़ार में घर पर ही बैठी रही। शाम को पूर्णिमा और राहुल केक लेकर घर आ गए।
हैप्पी बर्थडे शीतल।
हम दोनों तेरे लिए गिफ्ट लाए हैं।
ऐसा सरप्राइज़ मिलने पर शीतल तो बहुत खुश हो गई। वो अपने दोस्तों के साथ कमरे में बैठकर हँसी मज़ाक करने लगी और तभी वहाँ अनीता चली आई। ये सब क्या हो रहा है मेरे घर में? क्यों माँ जी, क्या हुआ? क्या हुआ? अपने पति की गैर मौजूदगी में दूसरे लोगों को घर बुलाती है और पूछती है कि क्या हुआ? ये सब क्या बोल रही हैं आप?
हम दोस्त हैं आंटी।
हाँ आंटी, आप ऐसे बात नहीं कर सकती। तुम दोनों चुप रहो और निकल जाओ इस घर से, यहाँ कभी मत आना। अब शीतल का दिमाग गर्म हो गया और उसने कहा, नहीं, कहीं नहीं जाएँगे ये दोनों, ये घर मेरा भी है। अब आप बताओ कि आप क्या करोगी? बहुत दिनों से सह रही हूँ ये सब, अब और नहीं। शीतल और अनीता के बीच में गहमा गहमी मच गई और कुछ देर बाद अनीता ने शीतल पर हाथ उठा दिया। अनीता ने ज़ोर से शीतल को एक थप्पड़ मारा।
अरे, ये क्या किया आपने? बहू पर हाथ उठाया?
हाँ ये मेरा अधिकार है। ये क्या बकवास है? अधिकार है ना? मैं भी पढ़ी लिखी लड़की हूँ, दिखाती हूँ आपको। उसी वक्त शीतल अपने कपड़े और बाकी चीज़ें लेकर अपने दोस्तों के साथ घर से निकल गई और सीधा पुलिस स्टेशन जाकर अपनी सास के खिलाफ बहु निर्यातन का केस लगा दिया। कुछ ही देर में मनोज घर आया और तभी पुलिस भी वहाँ आ गई।
ये क्या पुलिस? क्या बात है?
देखिए, आपकी माँ पर बहु निर्यातन का केस है। उन्होंने आपकी पत्नी पर हाथ उठाया है। हम उन्हें गिरफ़्तार करने आए हैं।
अब पुलिस को देखकर अनीता की सारी हवा निकल गई और वो माफ़ी मांगने लगी। मुझे माफ़ कर दे बेटा।
मुझसे क्यों माफ़ी मांग रही हो आप? मैं कब से आपको बोल रहा था कि ये सब मत करो।
मैं मैं बहू के पास जाकर माफ़ी मांग लूँगी। अनीता ने शीतल से माफ़ी मांगी। शीतल ने केस उठा लिया, लेकिन शीतल ने अपनी सास से अलग रहने का फैसला किया। अच्छी खासी फैमिली अनीता की जिद की वजह से टूट गई। ऐसे ही कितनी सारी लड़कियाँ अपनी सास के अत्याचार से परेशान हैं। इसीलिए हमें हर एक लड़की को पढ़ाने लिखाने की ज़रूरत है, ताकि वो अपना पक्ष सबके सामने रख सके और खुशी खुशी ज़िंदगी जी सके। ये है नई नवेली दुल्हन दीपिका, जिसका उसके ससुराल में गृह प्रवेश होने जा रहा है। दीपिका एक छोटे से गाँव में थी। उसके पिता एक छोटे किसान थे और अब उसकी शादी उसी के गाँव में रहने वाले राकेश से हो गई। राकेश भी किसान था। शादी के दिन दीपिका बहुत खुश थी और वो अपनी नई ज़िंदगी के हसीन सपने देख रही थी। वो सोच रही थी कि वो अपने ससुराल को स्वर्ग बना देगी और यही सब सोचते हुए वो अपने ससुराल के दरवाजे पर पहुँच गई और फिर, आओ बहू, तुम्हारा स्वागत है। इस कलश पर पैर मारो बहू। इतना तो पता ही होगा ना उसे, बड़ी आई बहू पर ऑर्डर चलाने वाली। हाँ सही बात है, इतनी समझदार तो होगी ही मेरी बहू। हर कोई तुम्हारी तरह बेवकूफ़ तो नहीं होता ना। क्या कहा तूने? अपनी जबान बंद कर ले, वरना यही बहू के सामने मार खाएगी तू। अच्छा जरा हाथ तो उठा के दिखा।
तूने मुझे धक्का कैसे मारा? अब तो तू गई बुढ़िया। आ हा हा मैं बुढ़िया, और ये तो बड़ी कमसिन कली हो रही है ना, पोपली कहीं की। बेचारी दीपिका एक पैर हवा में उठाए कलश पर मारने को तैयार थी, पर उसके सामने ही सुनीता और सरला एक दूसरे से भिड़ गईं। दोनों एक दूसरे की खून की प्यासी लग रही थी। सारे रिश्तेदार उन दोनों को शांत कराने की कोशिश करने लगे। उधर दीपिका भी हैरान परेशान सी बस यही सोच रही थी। हे भगवान, कौन है ये औरतें जो इस तरह से लड़ रही हैं? मेरी शादी का कचरा करने पर क्यों तुली हुई हैं दोनों? दीपिका ये सब सोच ही रही थी कि तभी उसका पति राकेश आगे बढ़ा और उन दोनों औरतों के पास जाने लगा। ये देखकर दीपिका ने सोचा, सही है, अब यही दिमाग ठिकाने लगाएँगे इन दोनों के। दीपिका को लगा था कि राकेश उन औरतों को सबक सिखाएगा, लेकिन हुआ कुछ और ही। राकेश ने सबसे पहले औरतों को एक दूसरे से अलग किया और फिर
अब क्या कर रही हो माँ?
राकेश की बात सुनते ही दीपिका का मुँह खुला का खुला रह गया। वो समझ गई कि जिन औरतों को वो फालतू का रिश्तेदार मान रही थी, उनमें से कोई एक उसकी सास थी। लेकिन तभी राकेश ने दूसरी औरत को पकड़ा और कहा,
माँ, आप भी बस करो, रुक जाओ।
इतना सुनते ही दीपिका को दिन में तारे नज़र आने लगे। उसे समझ नहीं आ रहा था कि राकेश दोनों औरतों को अपनी माँ क्यों बोल रहा था। क्या उससे सुनने में कोई गलती हो गई थी या फिर वाकई उसकी दो दो सासें थीं? घबराई दीपिका यही सोचने लगी कि अब आगे ऐसी दो दो खूंखार सासों के साथ उसका जीवन कैसे कटेगा। जैसे तैसे दीपिका ने घर में प्रवेश किया, पर उसके स्वागत के लिए जो आरती की थालियाँ लाई गई थीं, वो उसकी सासों की लड़ाई में कहाँ गई, किसी को नहीं पता। हालाँकि उसकी दोनों सासें अब भी उसके स्वागत में खड़ी थी। एक का पूरा काजल फैला हुआ था और दूसरी की लिपस्टिक से उसका पूरा गाल सना हुआ था। बेचारी दीपिका चुपचाप अपने कमरे में चली आई और फिर
मैं तुमसे माफ़ी माँगता हूँ। दरअसल मेरी
दो दो माँ है, यही कहना चाहते हो ना आप?
हाँ पता नहीं ये बात शादी से पहले तुम्हें बताई गई थी या नहीं।
उससे क्या फ़र्क पड़ता है अब? जो होना था सो हो गया। अब तो ये बताइए कि उनमें से मेरी असली सास कौन सी है? मतलब आपकी सगी माँ कौन है?
वो दोनों ही मेरी सगी माँ नहीं है।
राकेश की बात सुनकर दीपिका का सिर एक बार फिर चकरा गया और वो बेहोश सी होने लगी। तभी राकेश ने उसे संभालते हुए कहा,
दीपिका दीपिका क्या हुआ? उठो, मेरी बात तो पूरी सुनो, फिर सो जाना।
अब भी कुछ बाकी रह गया है क्या?
देखो मेरे पिता ने दो शादियाँ की थी, पहले सरला माँ से और फिर सुनीता माँ से, लेकिन दोनों को ही बच्चा नहीं हुआ। तब सबने मिलकर मुझे अनाथालय से गोद ले लिया। समझने में आसानी हो, इसके लिए मैं सरला माँ को बड़ी माँ कहता हूँ और सुनीता माँ को छोटी माँ कहता हूँ। तुम भी ऐसे ही बुलाना उन्हें।
दीपिका समझ गई थी कि उसे जीवन भर दो दो सासों के साथ रहना ही होगा। ऐसे ही वक्त बीतता गया, लेकिन हालत ये थी कि दिन में कम से कम दो बार खुद दीपिका ही अपनी दोनों सासों की लड़ाई छुड़वाती। वो तवा, चिमटा, बेलन सब कुछ छिपा कर रखती थी, क्योंकि कई बार उसकी दोनों सासें एक दूसरे का सिर फोड़ चुकी थी। इस सबसे परेशान होकर एक दिन दीपिका ने राकेश से कहा, आप अपनी दोनों माओ को समझाते क्यों नहीं है?
अच्छा तुम ही समझा कर देख लो।
ठीक है तो अब मैं ही दोनों से बात करूँगी, वरना किसी दिन एक ना एक मारी जाएगी और दूसरी जेल में ज़िंदगी भर चक्की पीसेगी। दीपिका ने कमर कस ली थी तो वहीं राकेश आराम से चाय पी रहा था। शायद राकेश जानता था कि आगे क्या होने वाला था, और हुआ भी वही। दीपिका ने अपनी दोनों सासों को करीब एक घंटा बैठकर समझाया, उनसे कई बातें की। ऐसा लग रहा था कि वाकई दोनों दीपिका की बात समझ गई हैं और दोनों एक दूसरे से अब कभी नहीं लड़ेंगी। लेकिन ठीक पांच मिनट बाद ही अचानक दीपिका को कुछ टूटने की आवाज़ आई। दीपिका भागकर वहाँ गई तो उसने देखा कि सरला ने सुनीता का सिर दीवार पर दे मारा था, जिससे उसका सिर फूट गया था। ये देखकर दीपिका ने भी खंभे पर अपना सिर दे मारा और फिर
हो गया, देख लिया। मैंने तो पहले ही कहा था, और समझा लो।
ऐसे ही कई महीने बीत गए। अब तो दीपिका भी सरला और सुनीता से कुछ नहीं कहती थी। ज़िंदगी ऐसे ही कट रही थी। लेकिन फिर एक दिन राकेश अचानक बेहोश होकर गिर पड़ा। उसे लकवा पड़ा था। इस घटना के बाद सब कुछ बदल गया। घर में एकमात्र कमाने वाला अब बिस्तर पकड़ चुका था। कुछ दिन तो जैसे तैसे काम चल गया, लेकिन फिर वो दिन भी आया जब घर में खाने के लिए एक दाना नहीं बचा। तब बेचारी दीपिका ने फावड़ा उठाया और खेत की तरफ़ चल पड़ी। पूरे हफ़्ते बेचारी दीपिका पहले घर के काम निपटाती और फिर दिन भर खेत में काम करती। एक हफ़्ते के अंदर ही उसकी तबीयत भी ज़्यादा काम करने की वजह से खराब होने लगी और फिर अगले दिन खेत पर। दीपिका, हमें माफ़ कर दो बहू। हाँ बेटी, इसकी बेवकूफ़ी की वजह से तुम्हें बहुत परेशानी हुई है। हैं? मेरी बेवकूफ़ी की वजह से? दीपिका को लगा कि अब फिर से उसकी दोनों सासें खेत में गुत्थम गुत्था हो जाएँगी। ये सोचकर उसने अपना माथा पीट लिया, लेकिन तभी सरला और सुनीता हंसने लगी। <laughs> तुम चिंता मत करो बहू, हम तो मज़ाक कर रही थी, अब हम कभी नहीं लड़ेंगी। तुमने हमें और हमारी बेवकूफियों को बहुत झेला है, लेकिन अब और नहीं, अब से तुम अकेली नहीं हो, मत भूलो, तुम्हारी दो दो सासें हैं, हम तीनों मिलकर खेती भी करेंगे और घर भी संभालेंगे और अपने राकेश का भी बढ़िया इलाज कराएँगे। ये सुनते ही दीपिका को ऐसा लगा जैसे किसी ने उसके सिर से बहुत बड़ा बोझ उतार दिया हो, और वाकई इस बार उसकी दोनों सासों को भी समझ आ गया था कि लड़ाई से कोई फ़ायदा नहीं है, बल्कि उनकी सुलह से ही सब कुछ ठीक हो सकता है। और ऐसा हुआ भी। दोनों सासों की मदद से दीपिका के लिए अब सब कुछ काफ़ी आसान हो गया और कुछ ही दिनों में राकेश बिल्कुल ठीक हो गया। सब कुछ पहले जैसा हो गया, सिवाय सुनीता और सरला के, जो अब भी सौतने तो थीं, लेकिन सहेलियाँ भी बन चुकी थी।